मिट्टी के बर्तन को अगर लंबे समय तक रखते हैं तो उसमें फंगस हो जाती है और अगर उसे अच्छे से साफ़ नहीं किया गया तो पेट की बीमारियाँ हो सकती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि ये मिट्टी के बर्तनों को साफ़ कैसे करते हैं। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप देख सकते हैं कि मेरे बर्तन में बहुत सारा फंगस हो गया है। तो सबसे पहले मैंने अपने बर्तन को अच्छे से साफ़ पानी से धो लिया है। अभी एक बड़े बर्तन में मैंने पानी गर्म करने के लिए रखा है। एक लीटर पानी में थ्री टेबलस्पून बेकिंग सोडा डालना है, जो आपको नज़दीकी ग्रोसरी शॉप में मिल जाएगा। इस पानी में आपको अपने बर्तन को भिगो कर रखना है। मैंने थोड़ा और पानी डाला है तो उसके हिसाब से मैं थोड़ा और बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। इस उबलते हुए पानी में बर्तन को रात भर छोड़ देना है। इस बर्तन को पानी से निकाल के उसको एक नरम ब्रश से धो दीजिए। याद रखिएगा, मिट्टी के बर्तन को साफ़ करने के लिए कभी भी साबुन और डिटर्जेंट का इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि ये बर्तन साबुन को एब्जॉर्ब करता है। फिर भी आपका बर्तन ठीक से साफ़ नहीं हुआ तो आप उसको 30 मिनट उबलते हुए पानी में रख सकते हैं। अब इसको अच्छे से पानी से साफ़ करके धूप में सुखा दीजिए। आप देख सकते हैं मेरा बर्तन सूख गया है। बर्तन अच्छे से सूखने के बाद उस पर खाने के तेल को अच्छे से लगा दीजिए। ये देखिए आपका बर्तन एकदम साफ़ है और वो खाना बनाने के लिए रेडी है। अगर आप इसको कुछ दिनों के लिए रख भी दोगे तो उसमें जल्दी से फंगस नहीं लगेगी। इसके पहले एक वीडियो में मैंने आपको बताया था खाना पकाने के लिए कौन से बर्तन का इस्तेमाल करना चाहिए और उसके लिए क्या सावधानी रखनी चाहिए, तो वो वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you, take care.